हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं Literary terms. जैसा आप जानते हैं हम Literary terms को सिंप्लीफाई करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम सीखने जा रहे हैं Dirge एंड Dithyramb, दो Important Literary terms. तो मेरे साथ बने रहिएगा। Let's start. बात फ्रेंड्स Dirge की कर लें। एक्चुअल में क्या है, Dirge होता है एक lament song, D I R G E, dirge. Dirge की बात करें, Dirge क्या है? A song of lament usually of a lyrical mood. कैसा होता है? लिरिकल मूड में ये लिखा जाता है। A song of lament usually of a lyrical mood. Clear हो फ्रेंड्स? यानी एक ऐसा सॉन्ग जो लामेंट के लिए होता है, यानी जो विलाप के लिए लिखा जाता है, विलाप करते हुए लिखा जाता है और लिरिकल मूड में ये होता है। It is intended to accompany funeral और मेमोरियल राइट्स। जो फ्यूनरल राइट्स होते हैं उनको परफॉर्म उनके लिए लिखा जाता है, या जो मेमोरियल राइट्स होते हैं किसी की मेमोरी में उसके लिए लिखा जाता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो it is intended to accompany, it is intended to accompany funeral और मेमोरियल राइट्स, फ्यूनरल और मेमोरियल राइट्स। क्लियर हो फ्रेंड्स? फ्यूनरल और मेमोरियल राइट्स के लिए लिखा जाता है। और ये जो आया है एक्चुअल में ग्रीक है, इपीसीडियम से आया है, कम्स फ्रॉम ग्रीक इपीसीडियम। इपीसीडियम से आया है, which was a morning song. और इपीसीडियम एक्चुअल में क्या था? एक मॉर्निंग सॉन्ग था। Clear? Sung over the dead, which was a morning song. Clear? जो एक विलाप गीत था और किस पर था? Sung over a dead. And a threnody थ्रीनोडी क्या होता है फ्रेंड्स? एक विलाप गीत होता है थ्रीनोडी भी, sung in memory of the dead, the memory of the dead, जो किसी मृत व्यक्ति की मेमोरी में गाया जाता है। कौन? थ्रीनोडी। एक्चुअल में जो रोमन एक फ्यूनरल प्रोसेशन था जिसका नाम था नेनिया। नेनिया क्या था फ्रेंड्स? अब फ्यूनरल सॉन्ग, और स्पेशली, अ, जब जो जाने वाला व्यक्ति होता था, जो मृत व्यक्ति होता था, उसकी प्रशंसा में वो गाया जाता था। और एक्चुअल में उसमें गाने के लिए कुछ वुमन होती थी, वेलिंग वुमन, उनको हायर किया जाता था। किराए पर जो महिलाएं हैं उनको रोने के लिए हायर कर लिया जाता था। कब फ्रेंड्स? रोमन फ्यूनरल प्रोसेशन नेनिया में। In Roman funeral procession the nenia. Clear friends? और नेनिया क्या था? अ फ्यूनरल सॉन्ग, जो एक फ्यूनरल सॉन्ग था, a song of praise for the departed, a song of praise for the departed, यानी जो मृत व्यक्ति है उसकी प्रशंसा में एक गीत था नेनिया। क्लियर? वो चांटेड, और जो गाया जाता था किसके द्वारा? By the profession wailing depart, जो वेलिंग वुमन है उनके द्वारा, हायरिंग वेलिंग वुमन के द्वारा। क्लियर? तो क्या है फ्रेंड्स, Dirge की बात करें, एक लामेंट सॉन्ग है, और लामेंट सॉन्ग है यूजुअली लिरिकल मूड में जो होता है, intended to the accompany of funeral और मेमोरियल राइट्स। जो मेमोरियल राइट्स हैं या फ्यूनरल राइट्स हैं उनके ऊपर ये लिखा जाता है, उनके लिए स्पेशली बना होता है। ईपीसीडीएम से आया ग्रीक, जो क्या था ईपीसीडीएम, एक मॉर्निंग सॉन्ग था जो मृत व्यक्ति के लिए गाया जाता था। And the threnody sung in the memory of the dead, और एक थ्रीनोडी जो एक डेड व्यक्ति की मेमोरी में गाई जाती है। और रोमन फ्यूनरल प्रोसेशन था एक नेनिया फ्यूनरल सॉन्ग था जिसमें जो एक डिपार्टेड, अ, जो व्यक्ति था उसके लिए गाया जाता था, और by the wailing woman. Clear? तो चलिए फ्रेंड्स, आई होप ये समझ आ रहा होगा, नोट करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं।
Friends, बाद में Dirge डेवलप हो गई एक लिरिकल पोएम में, जैसा कि एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है, जो सर फिलिप सिडनी की पोएम रही है आर्केडिया। आर्केडिया में जो पोएम्स हैं उनमें इसका एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है। Later the dirge developed into a lyrical poem, developed into a lyrical poem. और एग्जाम्पल है सर फिलिप सिडनी आर्केडिया, जो आया था 1590 में। Clear friends, sir Philip Sidney का आर्केडिया जो 1590 में आया, उसमें एक पोएम स्टार्ट होती है कि ring out your bells, ring out your bells. Ring out means जोर से बजाना, जोर से बजाओ अपनी घंटियां। Let morning shows be spread, let morning की जो मॉर्निंग शूज है, और ये जो वर्ड आया फ्रेंड्स शूज, ये एक्चुअल में ओल्ड फॉर्म थी किसकी, शो की। शो के लिए शूज लिखा जाता था पुराने जमाने में। तो let morning shews be spread, कि जो मॉर्निंग शो है यानी जो विलाप का शो है उसको स्प्रेड होने दो। क्लियर, यानी अपनी घंटियां जोर से बजाओ और जो विलाप है उसको होने दो। तो अकेजनली ये जो Dirge है ये प्ले में भी देखने को हमें मिल जाती है, प्ले के अंदर भी हम इनको देख सकते हैं। जैसे विलियम शेक्सपियर का एक प्ले रहा है और प्ले का नाम है टेम्पेस्ट, जिसमें एरियल सॉन्ग है for Ferdinand. Clear friends, aerial song और फर्डिनेंड के लिए एक फेमस सॉन्ग है जिसकी लाइन है full fathom five thy father lies. क्या? Full fathom five, full fathom five thy father lies. Clear कि फाइव फैदम पे तुम्हारे जो पिताजी हैं वो लेटे हुए हैं। एक्ट फर्स्ट के सीन सेकंड में टेम्पेस्ट के ये जो एरियल सॉन्ग है ये आता है, और ये किसका एग्जाम्पल है, एक Dirge का एग्जाम्पल है। इसी के साथ साथ एक Dirge का दूसरा एग्जाम्पल विलियम शेक्सपियर का एक प्ले है सिम्बलाइन। सिम्बलाइन में फिडेल्स की जो Dirge है, फिडेल्स का जो सॉन्ग है वो हमें देखने को मिलता है किसमें, सिम्बलाइन में, जो एक्ट फोर्थ के सीन सेकंड में है, एक्ट फोर सीन सेकंड। और ये है फ्रेंड्स जो एरियल सॉन्ग है, ये है एक्ट फर्स्ट के सीन सेकंड में, फर्स्ट और सीन सेकंड। क्लियर हुआ? सिम्बलाइन की लाइन है कि fear no more the heat o the sun, fear no more the heat o the sun. Clear friends, fear no more the heat o the sun. तो ये दो एग्जाम्पल हमें देखने को मिले, एक तो टेम्पेस्ट से है और दूसरा सिम्बेलाइन से है। इसी के साथ साथ एक एग्जाम्पल आर्केडिया से है। तो आई होप जो Dirge है शोक गीत वो आपको क्लियर हुआ होगा। तो चलिए फ्रेंड्स इसको नोट करते हैं, फिर दूसरे टर्म को डिस्कस करते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट Literary term है Dithyramb. क्या? Dithyramb, D I T H Y R A M B, dithyramb. और Dithyramb क्या है? These are the poems in honour of Dionysus. एक ग्रीस गॉड रहे हैं फ्रेंड्स, ग्रीस में जो बैकस का नाम सुना होगा आपने, बैकस या गॉड ऑफ वाइन जिनको कहा जाता है बैकस को या डायोनिसस को, तो वो रहे हैं ग्रीस में। तो उनके ऑनर में, उनके सम्मान में जो पोएम्स हैं जो लिखी जाती हैं उनको नाम दिया जाता है Dithyramb. क्लियर? तो dithyrambs are, these are the poems in the honour of Greece god. और ग्रीस जो गॉड रहे हैं उनका नाम था friends Dionysus. Dionysus. Clear friends? और डायोनाइसस क्या रहे हैं? जो वाइन गॉड हैं या बैकस जिनको कहा जाता है वो रहे हैं Greece wine god. Clear? Wine god. और दूसरा नाम था इनका बैकस। क्लियर हुआ? अब ये जो पोएम है dithyrambs, these are tended to be wild, irregular and dissonant. ये कैसी रही है? ये रहती हैं wild, irregular and dissonant. Tended to be wild, irregular and dissonant. Clear हो फ्रेंड्स? और अगर Dithyramb की बात करें तो ये सबसे पहले जो ग्रीस है, ग्रीस में इंट्रोड्यूस हुई थी और सेवन्थ सेंचुरी बीसी में ये इंट्रोड्यूस की गई। कहाँ? ग्रीस में। Introduced in Greece in seventh century BC, यानी बीसी में सेवन्थ सेंचुरी में ये इंट्रोड्यूस की गई। और अगर मॉडर्न लिटरेचर की बात करें तो ये जो Dithyramb है ये रेयर आपको देखने को मिलती है। Clear friends, in modern literature these are very rare, very rare Dithyramb. और अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो एक पोएम रही है जॉन ड्राइडन की जिसका टाइटल था अलेक्जेंडर्स फीस्ट बाय ड्राइडन, ये इसका एक एग्जाम्पल है। क्लियर फ्रेंड्स, किसका? Dithyramb का। तो Dithyramb क्या है? एक पोएम है जो लिखी गई है किसके सम्मान में, मीन्स किसके सम्मान में लिखी जाती है पोएम्स? डायनोसस के, जो एक ग्रीस गॉड या ग्रीक गॉड आप कह सकते हैं, जो गॉड ऑफ वाइन कहे जाते हैं, जिनका दूसरा नाम बैकस भी है। और these are tends to be wild, irregular and dissonant. जो वाइल्ड है ये पोएम, इरेगुलर है और डिसोनेंट है। और इसी के साथ साथ अगर इंट्रोडक्शन की बात करें, सबसे पहले इंट्रोड्यूस की गई ग्रीस में, कब? सेवन्थ सेंचुरी बीसी। और फ्रेंड्स मॉडर्न लिटरेचर में ये वेरी रेयर है और एग्जाम्पल आपको मिल जाता है अलेक्जेंडर फीस्ट, जो एक पोएम रही है जॉन ड्राइडन की। क्लियर फ्रेंड्स, तो आई होप आज दोनों Literary terms Dirge and Dithyramb आपको क्लियर हुए होंगे। क्लियर हुए कि नहीं हुए कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि जो भी लेक्चर चैनल पर आए सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी और Literary term को सिंप्लीफाई करते हुए। And now thanks for watching this video.